नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर Breaking News है कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक और कोरोना मरीज की जो है वो मौत हो गई है। ये हिमाचल प्रदेश में कोरोना से जो है तेरहवीं मौत हुई है। तो कहाँ के जो है ये मौत हुई है और किस डिस्ट्रिक्ट में ये मौत हुई है, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी की जो आज की ताज़ा खबर Breaking News है कि हिमाचल में कोरोना से एक और मौत, हमीरपुर के व्यक्ति ने नेर चौक में तोड़ा दम। तो हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर के व्यक्ति के जो है वो नेर चौक में जो है वो मौत हुई है कोरोना से। तो हिमाचल में कोरोना से एक और मौत जो है हो गई है। इसके साथ प्रदेश में कोरोना से मौत का आंकड़ा जो है तेरह पहुंच गया है। शनिवार को लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज एवं समर्पित कोविड अस्पताल नेर चौक में कोरोना से हमीरपुर निवासी एक व्यक्ति की मौत हुई है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर देवेंद्र शर्मा ने जो है पुष्टि करते हुए कहा कि मृतक 28 जुलाई को हमीरपुर से रेफर करने के बाद यहां दाखिल किया गया था, जो किडनी रोग से भी ग्रसित था। मरीज खून की कमी से भी जूझ रहा था, लेकिन शनिवार को उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई। मृतक का दाह संस्कार नेर चौक में ही होगा और परिजनों को इस संबंध में सूचित कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार हमीरपुर की ग्राम पंचायत सराहकड़ का मृतक कोरोना संक्रमित जो है 26 जुलाई को चंडीगढ़ का चंडीगढ़ से इलाज करवाकर लौटा था और हमीरपुर कोविड अस्पताल में एक दिन रहने के बाद नेर चौक के लिए रेफर किया गया था। उधर शनिवार को जो है कोरोना के 121 मामले सामने आए हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा चंबा में 43, सिरमौर में 28, सोलन सतारह, बिलासपुर तीन, हमीरपुर, कांगड़ा और मंडी में आठ आठ जो है, कुल्लू में चार और शिमला ऊना में एक एक मामला आया है। इसके साथ ही प्रदेश में जो है कुल संक्रमितों का आंकड़ा तीन हज़ार दो सौ इकहत्तर पहुंच गया है और एक हज़ार एक सौ पचास एक्टिव मामले हैं। दो हज़ार इक्यासी मरीज जो है ठीक हो गए हैं। शनिवार को जो है एक सौ सत्ताईस मरीज जो है ठीक हुए हैं, छब्बीस मरीज राज्य के बाहर जो है चले गए हैं। तो दोस्तों ये थी अभी की ताज़ा खबर Breaking News. अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।